हिंदी दर्शन में आपका स्वागत है। हम डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी का हिंदी साहित्य का सरल इतिहास पुस्तक का अध्ययन कर रहे हैं। इससे पूर्व हमने इसकी विषय प्रवेश की बात की, इसकी प्रारंभिक जो बिंदु है उसका अध्ययन किया और आज से हम इसका विधिवत अध्ययन प्रारंभ करने जा रहे हैं। हमारा पहला अध्याय होगा आदिकाल। आदिकाल का समय इन्होंने 1000 से 1400 ईस्वी माना है। आदिकाल हिंदी साहित्य के प्रारंभिक जो समय है, प्रारंभिक काल को कहा जाता है, जिसे शिशुकाल के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय राजनीतिक दृष्टिकोण से हम बात करें तो हर्षवर्धन के साम्राज्य का जब पतन हो रहा था, उसी समय हिंदी साहित्य का उदय हो रहा था। डॉक्टर नगेंद्र क्या कहते हैं? डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि भाषा की दृष्टि से अपभ्रंश का विकसित रूप, यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि भाषा की दृष्टि से अपभ्रंश का जो विकसित रूप है वही हिंदी साहित्य का आदिकाल है। ऐसा मानने वाले कौन है? डॉक्टर नगेंद्र। हिंदी साहित्य के आदिकाल की सामग्री में हम कौन से साहित्य को लेंगे? कौन सा साहित्य है जो आदिकालीन साहित्य की समय सीमा में आएगा? तो हम कह सकते हैं कि उत्तर अपभ्रंश की जो रचनाएं हैं, सभी रचनाएं उसे हम आदिकाल में ले सकते हैं, समाहित कर सकते हैं। उत्तर अपभ्रंश जिसे पुरानी हिंदी या अवहट्ठ के नाम से भी पुकारा जाता है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने सबसे पहले उत्तर अपभ्रंश को पुरानी हिंदी कहा था। उत्तर अपभ्रंश को सबसे पहले पुरानी हिंदी किसने कहा था? तो गुलेरी ने कहा था। यह प्रश्न बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। और इसे अवहट्ठ नाम से किसने पुकारा था? तो भोला शंकर व्यास ने इसको अवहट्ठ नाम से संबोधित करा था। भोला शंकर भोला शंकर व्यास, इन्होंने कहा था इसे अवहट्ठ। आदिकाल जो है इसे अलग अलग इतिहासकारों ने अलग अलग नाम दिया है और इसकी समय सीमा भी अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग बताई है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इसको आदिकाल नाम दिया था, जो सर्वमान्य माना जाता है। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी इसे वीरगाथा काल नाम से पुकारते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी इसको बीजवपन काल के नाम से जान कहते हैं कि जो आदिकाल है उसे बीजवपन काल मानना चाहिए। रामकुमार वर्मा इसे संधि काल और चारण काल कहते हैं, तो वहीं राहुल सांकृत्यायन जी इसको सिद्ध सामंत काल कहते हैं। शुक्ल जी जो पुरानी हिंदी है या उत्तर अपभ्रंश है उसको प्राकृताभास हिंदी कहकर पुकारते हैं। यह महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आदिकाल से संबंधित बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो आप याद रखेंगे कि गुलेरी ने इसे पुरानी हिंदी कहा, भोला शंकर व्यास ने इसको अवहट्ठ कहा और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे प्राकृताभास हिंदी कहा। सबसे पहले हम आदिकाल की जो सामाजिक स्थिति है उसको जानेंगे।
आदिकाल विविध और परस्पर विरोधी प्रवृत्तियों का काल है। आदिकाल विविध और परस्पर विरोधी प्रवृत्तियों का काल है। ठीक ऐसा ही एक प्रश्न बनता है, बहुत अच्छा प्रश्न है। हजारी प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी आदिकाल को अत्यधिक विरोधों और व्याघातों का युग कहकर पुकारते हैं। इस वजह से हम क्या कह सकते हैं कि विविध परस्पर विरोधी प्रवृत्तियों का काल है। तो आप ये कोटेशन याद रखेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी की कि अत्यधिक विरोधों और व्याघातों का युग किसने कहा है आदिकाल को, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। आगे देखते हैं, हर्षवर्धन के बाद किसी ने केंद्रीय सत्ता स्थापित नहीं की। युद्ध या बाहरी हमलों का कोई प्रभाव जनता पर नहीं पड़ता था। भूमि और नारी का हरण राजाओं पर लिखे गए काव्यों के सामान्य विषय थे। काव्यों के सामान्य विषय क्या थे? भूमि और नारी का हरण। सामंतवादी व्यवस्था में भूमि संपत्ति का स्रोत होती है। रक्त या वंश की शुद्धता और उच्चता में नारी की भूमिका निर्णायक होती है। अर्थव्यवस्था की बात छोड़ दें तो कहा जा सकता है कि सामान्य जनता के दैनंदिन जीवन पर राज्य की अपेक्षा धार्मिक मतों का अधिक प्रभाव था। ये आदिकालीन सामाजिक स्थिति है। यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना कम होती है, लेकिन हमें उस समय की सामाजिक स्थिति को जानना जरूरी है जिससे हम साहित्यिक प्रवृत्तियों को समझ पाएंगे। इस काल में संस्कृत, पाली, संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश में भी रचनाएं हो रही थी और साथ ही साथ अपभ्रंश के केंचुल को छोड़ती हुई हिंदी। देखिए कौन सी हिंदी है? अपभ्रंश के केंचुल को छोड़ती हुई हिंदी, अर्थात उत्तर अपभ्रंश की बात अभी हमने करी थी, उसकी बात यहाँ आ रही है। यह अपभ्रंश को छोड़ रही थी और हिंदी का रूप ग्रहण कर रही थी। इस काल में आवागमन के साधन आज जैसे विकसित नहीं थे। इसका परिणाम यह दिखाई पड़ता है कि इस विशाल क्षेत्र में विभिन्न स्थानों पर रची हुई कृतियों में भाषागत विभिन्नता अर्थात क्षेत्रीयता का रंग अधिक है, यानी क्षेत्रीय भाषाओं का जो है वह अधिक रंग दिख रहा था। इसलिए आदिकाल का हिंदी साहित्य अनेक बोलियों का साहित्य प्रतीत होता है, अर्थात अनेक बोलियां आदिकाल में देखने को मिलती हैं। वस्तुतः यह काल अनेक दृष्टियों से संधिकाल है। संधिकाल और चारण काल नाम देने वाले कौन थे आदिकाल को? डॉक्टर रामकुमार वर्मा। कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है संधिकाल और चारण काल किसने कहा, तो रामकुमार वर्मा ने।
धार्मिक दृष्टि से इस काल में अनेक ज्ञात अज्ञात साधनाएँ प्रचलित थी। जैन, सिद्ध, नाथ आदि मतों का इस काल में व्यापक प्रचार किया गया था। इनका साहित्य भी प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है। धार्मिक साधना के रूप में वैष्णव मत का प्रचार सामान्य जनता में कम नहीं रहा होगा, किंतु इस काल में वैष्णव मतावलंबी साहित्य अपेक्षाकृत कम मिलता है। इस्लाम का प्रवेश हो चुका था, किंतु उसका प्रभाव साहित्य पर आदिकाल के अंतिम चरण के प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो में ही दिखाई पड़ता है। यानी क्या कहेंगे हम कि इस्लाम का जो प्रवेश है उसका प्रभाव सर्वाधिक आदिकाल में किस पर देखने को मिलता है? तो अमीर खुसरो की रचनाओं में अमीर खुसरो पर। संदेश रासक का रचयिता अदहमान यानी अब्दुल रहमान अपने नाम से इस्लाम धर्मावलंबी ज्ञात होता है, किंतु उसकी रचना पर इस्लाम का प्रभाव नहीं के बराबर देखने को मिलता है। अब हम देखेंगे सिद्ध कवियों को। आदिकालीन जो सिद्ध कवि हैं, बौद्ध धर्म के वज्रयान तत्व का प्रचार करने के लिए जो साहित्य लिखा जाता था उसे सिद्ध साहित्य कहा गया। बौद्ध धर्म जब विकृत होकर वज्रयान संप्रदाय के रूप में देश के पूर्वी भागों में फैल रहा था, इन बौद्ध तांत्रिकों में वामाचार की गहरी प्रवृत्ति पाई जाती थी और ये बिहार से लेकर असम तक फैले हुए थे और यही सिद्ध कहलाए। इनकी संख्या सिद्धों की चौरासी मानी जाती है और इनमें सिद्ध सरहपा से यह साहित्य आरंभ माना जाता है। सरहपा, शबरपा, लुईपा, डोम्बिपा, कन्हपा, कुकरीपा इत्यादि हिंदी के प्रमुख सिद्ध कवि हुए हैं। सिद्ध जो लोग हैं वो तंत्र साधना पर अधिक बल देते हैं। शिव और शक्ति के युगल रूप की उपासना पर ये बल देते हैं। नारी साधना रूप में इनके सहयोगी मानी जाती है। जो सिद्ध साहित्य है उसमें ये जाति प्रथा वर्ण भेद का विरोध करते हैं और सिद्धों में पंचमकार की दुष्प्रवृत्ति देखने को मिलती है। पंचमकार अर्थात मांस, मछली, मदिरा, मदिरा, मुद्रा और मैथुन, ये पंचमकार की जो साधना है उसकी बात कर रहे हैं। इनकी जो शैली है उसमें उलटबासी शैली का पूर्व रूप देखने को मिलता है। ये हैं आदिकालीन सिद्ध कवि। आदिकालीन सिद्ध कवि बौद्ध धर्म कालांतर में तंत्र मंत्र की साधना में बदल गया था। बौद्ध धर्म की कौन सी शाखा की यहाँ बात हो रही है? तंत्र मंत्र की साधना था जो वज्रयान शाखा है उसके प्रचार के लिए वज्रयान इसी प्रकार की साधना था।
महापंडित राहुल सांकृत्यायन के अनुसार बौद्ध धर्म अपने हीनयान और महायान के विकास को चरम सीमा तक पहुंचाकर अब एक नई दिशा लेने की तैयारी कर रहा था, जब उसे मंत्रयान, वज्रयान या सहजयान की संज्ञा मिलने लगी थी। यह कथन आपसे पूछा जा सकता है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न प्रश्न बनाया जा सकता है। कथन है किसका? राहुल सांकृत्यायन का। किसके संदर्भ में? सिद्धों के संदर्भ में कि बौद्ध धर्म अपने हीनयान और महायान के विकास को चरम सीमा तक पहुंचाकर अब एक नई दिशा लेने की तैयारी कर रहा था, जब उसे मंत्रयान, वज्रयान या सहजयान की संज्ञा मिलने वाली थी, अर्थात जो बौद्ध धर्म विभक्त हो गया था। सिद्धों का संबंध इस वज्रयान से ही था। सिद्धों का संबंध किससे था? इस वज्रयान शाखा से था। उनकी संख्या चौरासी बताई जाती है। प्रथम सिद्ध सरहपा जो आठवीं शताब्दी पर सहज जीवन पर बहुत अधिक बल देते हैं। कौन? सरहपा की बात कर रहे हैं, जिन्हें सरोजवज्र और राहुल भद्र के नाम से भी पुकारा जाता है। इन्हें ही सहजयान का प्रवर्तक कहा जाता है। सहजयान का प्रवर्तक किन्हें कहा जाता है? तो सरहपा को। सिद्धों ने निरातम्य भावना, काया योग, सहज, शून्य, समाधि की विभिन्न भिन्न अवस्थाओं का वर्णन किया है। इन्होंने वर्णाश्रम व्यवस्था पर तीव्र प्रहार किया है। ये वर्ण व्यवस्था, वर्ण भेद और जाति प्रथा का विरोध करते हैं। इन्होंने संध्या भाषा शैली में रचनाएँ की हैं। सिद्धों ने संध्या भाषा शैली में संध्या भाषा वस्तुतः अंतः साधनात्मक अनुभूतियों का संकेत करने वाली प्रतीक भाषा है। बहुत अच्छा प्रश्न है। किस भाषा के विषय में कहा गया है कि यह अंतः साधनात्मक अनुभूतियों का संकेत करने वाली प्रतीक भाषा के रूप में जानी जाती है? तो सिद्धों की संध्या भाषा के संदर्भ में। इसलिए प्रतीकार्थ खुलने पर ही यह समझ में आता है। इसी भाषा शैली का उपयोग नाथों ने भी किया है। ऐसा नहीं है कि संध्या भाषा का प्रयोग नाथों ने किया ही नहीं है, नाथों ने भी इस भाषा शैली का उपयोग किया है। कबीर आदि निर्गुण संतों की इसी भाषा शैली को उलटबासी कहा जाता है। बस वहाँ नाम दे दिया गया है उलटबासी, जो संध्या भाषा के नाम से सिद्धों में पाई जाती थी। मध्य देश के पूर्वी भाग में ही सिद्धों के होने का पता चलता है। अब सिद्धों का पता किस क्षेत्र में पड़ता है? पूर्वी क्षेत्र से सिद्धों के होने का पता चलता है। इनकी भाषा में ही उन्हीं क्षेत्रों के तत्कालीन रूप मिलते हैं। ये बात की हमने सिद्धों की सरहपा के संदर्भ में बात की कि सरहपा जो है ये सिद्ध साहित्य का आरंभ इनसे माना जाता है और इनके प्रमुख ग्रंथ दोहा कोश सर्वाधिक प्रसिद्ध वो है, ग्रंथ है दोहा कोश, इनकी प्रसिद्ध रचना मानी जाती है। ये सहजयान शाखा के प्रवर्तक कवि माने जाते हैं या यूँ कहें सिद्ध मार्ग के प्रवर्तक माने जाते हैं। इस तरह आगे देखिए नाथ कवियों के संदर्भ में। नाथ कवि वो कवि कहलाए जो भगवान शिव के उपासक नाथों के द्वारा जो साहित्य रचा जाता था वो नाथ साहित्य कहलाता था। और राहुल सांकृत्यायन जी ने नाथ पंथ को सिद्धों की परंपरा का ही विकसित रूप माना है। राहुल सांकृत्यायन जी क्या कहते हैं? राहुल सांकृत्यायन जी कहते हैं कि सिद्धों की परंपरा का विकसित रूप ही नाथ साहित्य है, नाथ पंथ है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की एक कोटेशन है जो कई बार पूछी जाती है। हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय को सिद्ध मत, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत या अवधूत संप्रदाय के नाम से भी पुकारा जाता है। ये नारी निंदा का सर्वाधिक उल्लेख करता है। नाथ साहित्य ज्ञान निष्ठा को पर्याप्त महत्व प्रदान करता है। सिद्ध साहित्य के भोग विलास की ये भर्त्सना करता है और गुरु को विशेष महत्व प्रदान करता है। आइए देखते हैं। नाथों का समय थोड़ा बाद का है। चौरासी सिद्धों की जो सूची मिलती है उनमें कई नाम नाथों के भी है। वज्रयानी सिद्धों के साथ नाथों का संबंध था। नाथ पंथ में गोरखनाथ शिव के रूप में माने जाते हैं। नाथ पंथ में जो गोरखनाथ हैं, जो नाथ पंथ के प्रवर्तक माने जाते हैं, ये शिव के उपासक माने जाते हैं, अतः इनका शैव होना स्पष्ट है। गोरखनाथ ने पतंजलि के योग को लेकर हठ योग प्रवर्तन किया है और ब्रह्मचर्य, वाक संयम, शारीरिक मानसिक सुचिता और मध्यमांस के त्याग का आग्रह किया है। ब्राह्मणों के कर्मकांड एवं वर्णाश्रम व्यवस्था पर उन्होंने भी तीव्र प्रहार किया है। उनका सिद्धांत था, बहुत अच्छा प्रश्न है, किनका? नाथों का, जो जो पिंडे सोई ब्रह्मांडे, अर्थात जो शरीर में है वही ब्रह्मांड में है। कौन मानता है? नाथपंथी लोग। ईड़ा पिंगला, नाद बिंदु की साधना, षटचक्र भेदन, शून्य चक्र में कुंडलिनी का प्रयोग आदि नाथों के अंत साधना के प्रमुख अंग हैं। संध्या भाषा या उलटवासी की शैली का प्रयोग इन्होंने भी किया है। तो अगर आपसे प्रमुख विशेषता नहीं है, अगर ऐसा कोई प्रश्न पूछा जाता है और आपको दे दिया जाता है कि क्या संध्या भाषा का प्रयोग या उलटवासी का प्रयोग नाथ साहित्य में किया जाता है, तो ये बिल्कुल सही कथन होगा कि संध्या भाषा का प्रयोग केवल सिद्ध कवि ही नहीं करते, अपितु नाथों में भी इस भाषा का प्रयोग देखने को मिलता है।
नाथों का निवास स्थान मध्य देश का पश्चिमोत्तर भाग बताया गया है। सिद्धों का कौन सा बताया था? पूर्वोत्तर भाग और पश्चिम उत्तर किसका बताया है? तो नाथों का निवास स्थान बताया है। परंपरा से प्रसिद्ध है कि गोरखनाथ मच्छिंद्रनाथ या मच्छिंद्रनाथ के शिष्य थे। गोरखनाथ मच्छिंद्रनाथ के शिष्य थे। इनको मच्छिंद्रनाथ भी कहते हैं। मच्छिंद्रनाथ जलंधरनाथ के शिष्य थे। यह भी कहा जाता है कि इन्हीं जलंधर से जालंधर नगर का नामकरण हुआ है। राहुल सांकृत्यायन गोरखनाथ का समय विक्रम की दसवीं शताब्दी मानते हैं। यह बहुत अच्छा प्रश्न है। राहुल सांकृत्यायन जी गोरखनाथ का समय कब मानते हैं? तो दसवीं शताब्दी मानते हैं। यह प्रश्न पूछा जाता है कई बार। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी इनका समय नौवीं शताब्दी मानते हैं। रामकुमार वर्मा तेरहवीं शताब्दी मानते हैं। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल भी इनका जो समय है गोरखनाथ का वह तेरहवीं शताब्दी मानते हैं। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा और शुक्ल जी तेरहवीं शताब्दी मानते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी नौवीं शताब्दी मानते हैं और राहुल सांकृत्यायन विक्रम की दसवीं शताब्दी मानते हैं। रामचंद्र शुक्ल ने इन्हें पृथ्वीराज चौहान के समय का बताया है। शुक्ल जी कहते हैं कि ये पृथ्वीराज चौहान के समय के हैं और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इन्हें दसवीं शताब्दी मानने के पक्षधर ये रहे हैं। लगभग नौवीं दसवीं शताब्दी के आसपास का ये मानते हैं। आगे देखिए, जैन मतावलंबी आदिकालीन जो जैन साहित्य है यह लगभग बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में जैन कवियों के द्वारा जैन धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए लिखा गया साहित्य माना जाता है। यानी जैन जो कवि हैं वो अपने धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए साहित्य की रचना करते थे। ये जैन कवियों के द्वारा ही रचा गया साहित्य है। लगभग जैन धर्म से संबंधित व्यक्तियों को चरित नायक बनाया गया है इसमें, और कथानक का जो प्रमुख स्रोत है या यूँ कहें कि जो उपजीव्य है वह जैन पुराण को माना जाता है। इन कवियों की जो रचनाएँ हैं वो आचार, रास, फागु, चरित विभिन्न शैलियों में हमें देखने को मिलती हैं। जैन मत के प्रभाव से, जैन मत के प्रभाव में, जैन मत के प्रभाव में अधिकांश काव्य गुजरात, राजस्थान और दक्षिण में रचा गया। यह प्रायः प्रामाणिक रूप में उपलब्ध है। यह अच्छा प्रश्न बनाया जाता है। एकमात्र साहित्य आदिकालीन जो प्रमाणिक रूप से हमें मिलता है, प्रमाणिक रूप में उपलब्ध होता है, वह है जैन साहित्य।
जैन मतावलंबी रचनाएँ दो प्रकार की हैं, जिनमें नाथ सिद्धों की तरह अंतঃसाधना, उपदेश, नीति, सदाचार, बल और कर्मकांड का खंडन किया गया है। एक तो ये वाला साहित्य, ये प्रायः दोहों में रचित मुक्तक है। दूसरी, जिनमें पौराणिक जैन साधकों की प्रेरक जीवन कथा या लौकिक प्रचलित कथाओं को आधार बनाकर जैन मत का प्रचार किया गया है। जैन पौराणिक काव्य एवं चरित काव्य इसी श्रेणी के काव्य माने जाते हैं, अर्थात मुक्तक और चरित काव्य दो भागों में इसे विभक्त किया जाता है। एक में जिसमें नाथ सिद्धों के अंतঃसाधना और उपदेश की बातें हैं और दूसरा जिसमें पौराणिक जैन साधकों की प्रेरित जीवन कथाओं का वर्णन किया गया है। जैन आचार्य हेमचंद्र बारहवीं शताब्दी की प्राकृत व्याकरण, यह प्रश्न बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, और मेरुतंग तेरहवीं शताब्दी के प्रबंध चिंतामणि में जैनेतर रचनाएँ भी संकलित हैं। सदाचार, उपदेश, रहस्य साधना वाली मुक्तक रचनाएँ सिद्धों की रचनाओं से बहुत मिलती हैं। इनमें भी सहज पर बल दिया गया है। जोइंदु दसवीं शताब्दी, राम सिंह बारहवीं शताब्दी, जिन्होंने पाहुड़ दोहा लिखा, आदि इस कोटि के प्रमुख जैन कवि हैं। पौराणिक काव्य धारा में अपभ्रंश के महान कवि स्वयंभू आते हैं। स्वयंभू जिन्होंने राम कथा को आधार बनाकर पौमचरियु की रचना की। पौमचरियु में किसका वर्णन है? राम कथा का वर्णन है। स्वयंभू आठवीं शताब्दी के कवि हैं। पौमचरियु जायसी के पद्मावत और तुलसीदास के रामचरितमानस की तरह ही कड़वकबद्ध है। तो आपसे पूछा जा सक, जा सकता है कि जायसी के पद्मावत और तुलसी के रामचरितमानस की तरह कड़वकबद्ध रचना कौन सी है? तो पौमचरियु, जिसमें राम कथा का वर्णन मिलता है। अपभ्रंश के अन्य प्रसिद्ध कवि पुष्पदंत दसवीं शताब्दी, जिन्होंने महापुराण की रचना की। इसके अतिरिक्त जैन अपभ्रंश कवियों ने भारी संख्या में चरित काव्य लिखे हैं। इनमें पुष्पदंत का नागकुमार चरित, जशहर जशहर चरियु तथा कनक कामर मुनि ग्यारहवीं शताब्दी का करकंड चरित अधिक प्रसिद्ध रचना मानी जाती है। कन कामर मुनि का करकंड चरित। भविष्य का कथा नामक प्रसिद्ध अपभ्रंश कथा काव्य धनपाल दसवीं शताब्दी की ऐसी रचना है जिसमें लोक प्रचलित कथा को सरल बनाए रखा है और जैन मत में दीक्षित होने की प्रेरणा भी मिलती है। आगे देखिए, इस काल का लिखा वैष्णव साहित्य बहुत ही कम मात्रा में उपलब्ध होता है, यह बात पहले भी हम कर चुके हैं। लेकिन लक्ष्मीधर का चौदहवीं शताब्दी में संकलित प्राकृत पैंगलम बार बार परीक्षा में पूछा जाता है कि अनेक छंदों में विष्णु के विभिन्न अवतारों से संबंधित पंक्तियाँ मिलती हैं। अब आपसे यह प्रश्न बनाकर पूछा जा सकता है कि विष्णु के विभिन्न अवतारों से संबंधित पंक्तियाँ कहाँ मिलती हैं हमें? तो चौदहवीं शताब्दी में रचित लक्ष्मीधर के प्राकृत पैंगलम में। इसी प्रकार हेमचंद्र बारहवीं शताब्दी के प्राकृत व्याकरण में संकलित अपभ्रंश दोहों में भी कृष्ण, राधा और दशमुख आदि की चर्चा मिलती है। इससे अनुमान किया जा सकता है कि इस काल के साहित्य में विष्णु के अवतारों को लेकर प्रचुर मात्रा में रचनाएँ लिखी गई, अर्थात विष्णु अवतार से संबंधित ये जो साहित्य है हमें देखने को मिलता है जो अब उपलब्ध नहीं है। बहुत कुछ यही स्थिति श्रृंगार परक लौकिक काव्यों की भी है। सौभाग्यवश राउलवेल रोडाकृत राउलवेल जो ग्यारहवीं शताब्दी में और संदेश रासक जो तेरहवीं शताब्दी में अब्दुल रहमान की रचना है, दो शुद्ध लौकिक श्रृंगारिक काव्य प्रमाणिक तौर पर हमें उपलब्ध होते हैं। कौन कौन से दो? संदेश रासक और राउलवेल। संदेश रासक का महत्व इससे भी आंका जाना चाहिए कि वह किसी भारतीय भाषा में रचित इस्लाम धर्मावलंबी कवि की प्रथम रचना है। बहुत अच्छा प्रश्न है कि किसी भारतीय भाषा में रचित इस्लाम धर्मावलंबी कवि की प्रथम रचना कौन सी मानी जानी चाहिए? तो संदेश रासक। संदेश रासक तीन प्रक्रमों में विभाजित 223 छंदों का संदेश काव्य है। कितने प्रक्रम है? तीन प्रक्रम है और 223 छंदों का इसमें समावेश है। राउलवेल का रचयिता रोड़ा नामक कवि है, जिसने किसी राजा के अंतःपुर में रहने वाले विभिन्न प्रदेशों की रानियों का इसने वर्णन किया है। यह जो राउलवेल है रोडाकृत, यह सबसे पहली रचना है जो शिलाओं पर लिखी हुई मिलती है और हिंदी साहित्य की प्राचीनतम गद्य पद्य मिश्रित रचना यानी चंपू काव्य भी यह माना जाता है। इस रचना में जो राउल नामक नायिका है उसके सौंदर्य के नक्शिक वर्णन पहले पद्य में और उसके बाद गद्य में किए गए हैं। हिंदी में नक्शिक वर्णन की श्रृंगार परंपरा का आरंभ इसी रचना से माना जाता है। बहुत महत्वपूर्ण यह रचना मानी जाती है। इसकी भाषा में हिंदी की सात बोलियों के शब्द प्राप्त होते हैं, जिसमें प्रधान जो है वह राजस्थानी भाषा है और इसमें किसका वर्णन किया गया है? किसी राजा के अंतःपुर में रहने वाले विभिन्न प्रदेशों की रानियों का वर्णन यहाँ देखने को मिलता है। प्राकृत पैंगलम के छंदों को देखने से पता चलता है कि आश्रयदाता राजाओं को आधार बनाकर काव्य रचना की परंपरा भी इस काल में विद्यमान थी। प्राकृत पैंगलम के विद्याधर द्वारा रचित किसी राजा, संभवतः जयचंद की एवं अनुमानतः शानगरधर की रचित हमीर की प्रशंसा में लिखे पद मिलते हैं। हेमचंद्र के प्राकृत व्याकरण में अपभ्रंश के जो दोहे संकलित हैं, उनसे एक तो यह बात स्पष्ट हो जाती है कि दोहा उस समय का लोकप्रिय छंद था। किससे स्पष्ट होता है? हेमचंद के प्राकृत व्याकरण से। दूसरे वीरता और श्रृंगार नीति विषयक दोहों में रचित कृतियाँ भी लोकप्रिय थी। इन दोहों की अभिव्यक्ति इतनी निश्चल और सहज है कि इन्हें लोक साहित्य की कोटि में रखा जा सकता है। यहाँ धर्म, वीर, श्रृंगार और नीति परक दोहों के कुछ उदाहरण दिए गए हैं। प्रायो मुनिहावी भतंडी ते मणि अडा कणती अखई निरामयी परम पै जोयो लवन लहंती। अर्थात प्रायः मुनियों को भी भ्रांति हो जाती है कि वे मन का गिनते हैं, अक्षय निरामय परम पद में आज भी लो नहीं लगा पाते। अगला है, यह जो दोहा है ये धर्म से संबंधित है। अगला जो दोहा है जो वीर रस से संबंधित दोहा है, पाय विलगणी अंतरंडी सिरुलहसी संघर्ष तोवी कटारई हथड़ऊ बलि किज्जऊ कंतस। अर्थात पाँव में अंतड़ियां लगी हैं, सिर कंधे से लटक गया है तो भी हाथ कटार पर है, ऐसे कि मैं बलि जाती हूँ। कौन कह रही है? नायिका। अब हम देखते हैं श्रृंगार रस से संबंधित दोहा। पिय संगमई कऊ निंदड़ी पियो प्रमुख होके मई विनि विनिसिया निंदन मनत अर्थात प्रिय के संगम में नींद कहाँ, प्रिय के परोक्ष में यानी सामने न रहने पर नींद कहाँ। मैं दोनों प्रकार से नष्ट हो गई हूँ, नींद ना यूं है ना यूं है। अर्थात मुझे किसी भी प्रकार से नींद नहीं आ रही है। वियोग में नायिका, प्रिय के वियोग में नायिका यह बात कह रही है। अब हम नीति से संबंधित दोहा देखते हैं। जो गुण गोवी अपना पेड़ा करई परशु, तसु हूँ कल जुगी दुल्हो बलि किंजऊ सुवर्णशु। अर्थात नीति से संबंधित दोहा है कि जो अपना गुण छिपाए दूसरों का प्रकट करे, कलयुग में दुर्लभ सृजन मैं उस पर बलि जाती हूँ। अर्थात अपना गुण छुपा करके जो दूसरों का प्रकट कर रहा है उस पर तो मैं बलिहारी जाती हूँ। दोहा, पदड़िया, गेयपद अपभ्रंश काल के प्रमुख छंद रहे हैं। अब हम वीरगाथा काव्य को देखते हैं, जो हम अगली कक्षा में देखेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।